पहले तो मैं आप लोग जो जो देख रहे हैं इस वीडियो को, मैं सब लोगों को प्रणाम करूंगा और मैं फिर आगे बोलूँगा। आज हम लोग गए थे पैंतीस प्लस ग्रामीणों के साथ में थाना, और थाना से हम लोगों ने पावती लिया एक, और उसके बाद फिर हम लोग बगिया चले गए, जो बनखेता मार्ग माकरकेंडा डैम से जो मिला था वो रास्ता को कैलाश यादव के द्वारा तोड़ा गया और वो रास्ता को तोड़ते हुए मेड़ बनाकर वो अपना निजी खेत बना दिया था और लोगों का पूरा आवागमन को रोक दिया था, जो कि पंचायत के द्वारा मतलब फैसला किया गया। लोग जहाँ वहाँ आवेदन दिए ग्राम सभा में, तो पंचायत में वो कैलाश यादव हाथ जोड़ा और बोला कि नहीं, मैं पंद्रह दिन के अंदर में मैं उसको कंप्लीट कर दूंगा। लेकिन पंद्रह दिन तो क्या दो महीना हो गया पर कंप्लीट नहीं किया। तब जो है पंचायत भी बोला कि हम लोग भाई फैसला नहीं कर पाएंगे, कहे हम लोग का बात भी नहीं मान पा रहा है, है ना। तो एक बार हम लोग पूरा आदेश देते हैं, है ना, हम आप लोगों को कि एक बार जाइए आप लोग थाना में इंक्वायरी की करवाइए वहाँ कि आखिर क्यों इस टाइप का वो ये हंगामा करके रखा हुआ है, और एक बार बगिया भी जाइए। तो हम लोग बगिया के लिए निकले, पहले थाना गए, थाना में जाने के बाद पावती लिए, उसके बाद में हम लोग बगिया गए। बगिया जाने के बाद कौशल्या साय जी मैम से मिले हम लोग, और वो उन्होंने हम लोग का जो है दुखद घटना को सुन करके बहुत ही ज़्यादा उन लोगों को जो है ख़राब लगा, और वो सही चीज़ को निर्णय लेते हुए और हम लोगों को बताए कि इस चीज़ को मैं जल्द से जल्द जो है इंक्वायरी करूँगी, करवाऊँगी, और जो भी है कैलाश यादव उसको मैं जो है सरकारी ज़मीन को खोदने और रोड को खोदने, लोगों को का आवागमन को रोक देने के लिए मैं उन लोगों को जो है उचित कार्रवाई करवाऊंगी। मैं आप लोगों के साथ और गलत नहीं होगा, जितना होना था हो गया। तभी हम लोग वहाँ से आए, रास्ता में हम लोगों को पता चला कि रोड का काम चालू कर दिए हैं कैलाश यादव के परिवार पूरा। शायद एसडीएम साहब आने वाले थे, इस टाइप का कोटवार से हम लोगों को सूचना मिला। कोटवार बोले कि वो मतलब एसडीएम साहब आ रहे हैं, जो कि तुम रास्ता को बनवा दो करके। इन लोगों को लिया और रास्ता को बनवाने लगे। तो इतना हम लोगों को पता नहीं था, बस हम लोगों को ये पता था कि भाई उतना दिन तक रोड नहीं बनाया तो आज कैसे बना रहा है रोड, जब हम लोग वहाँ विष्णुदेव साय जी के घर बगिया गए हुए हैं। तब तभी हम ग्रामीणों ने सोचा कि अगर साय जी मैम के यहाँ जो हम लोग आवेदन दिए हैं, अगर वो इंक्वायरी के लिए भेजेंगे और यहाँ जो है पहले ही काम बन जाएगा जी, जो है पहले ये रुका काम जो है ये लोग पूरा कर देगा, तो हम लोग क्या चीज़ को दिखाएंगे। तो हम लोग तो पूरा जो है गांव वाले पूरा हम लोग झूठा साबित हो रहे हैं इसमें। तो हम लोग बोले कि इतना दिन जो है हम लोग रुक गए या इतना दिन हम लोग वहाँ से आना जाना नहीं किए, तो और कुछ दिन एक आध दो दिन और रुक जाते हैं जब तक वहाँ से फैसला ना आ जाए। जो कि हम लोग उन लोगों को कुछ नहीं बोलेंगे, लोगों को रोड बनाने के लिए हम लोग नहीं मना करेंगे, पर दो मिनट का वीडियो बना लेंगे। बाकी दो मिनट का वीडियो तो बनाए, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हम लोगों से मतलब दो मिनट का वीडियो भी बनाने नहीं पाया। चार फावड़ा था वहाँ पर और कैलाश यादव का पूरा परिवार वहाँ पर सब कोड़ी फावड़ा वगैरह धर के और सब हम लोग ग्रामीणों को दौड़ा दौड़ा के मतलब मारने का मतलब षड्यंत्र रचे और जो है बड़े बुजुर्ग किसी को भी जो है नहीं पहचान रहे थे वो लोग कि मेरे से बड़े हैं कि छोटे हैं, और सब लोगों को जो है धमकी देते हुए अब मारपीट करने लगे। और शायद आज तो मैं रहता तो मेरे को मार ही देते वो लोग, लेकिन मैं अपना जान बचाकर भागा मैं। और फिर मैं बगिया शिकायत किया कि ऐसा ऐसा हम लोगों के साथ हो रहा है। और मैं ये चाहता हूँ कि ये जो भी हो रहा है इसके लिए हम सब ग्रामीण उचित कार्रवाई का मांग कर रहे हैं। ऐसा हम लोगों के साथ बार बार नहीं होना चाहिए। हम लोगों को पर्सनल जो है ये लोग मारपीट का धमकी देते हैं इस टाइप का।
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं Jan Jan Ki Awaz. और अभी सब लोग, हम लोग लगभग 35 लोग गए हुए थे बगिया, और कौशल्या शहर से हम लोगों ने निर्णय किया कि यहाँ का जो है रोड को खोद करके और जो है खेत बनाया गया है, वो खेत में जो है धान बोया गया है और इसको जो है सीधा मेड़ बनाया गया है इसमें। और इसी चीज को हम लोग अभी निर्णय करते हुए आ रहे हैं। और ज- शायद सुनने में मिला कि शायद एसडीएम साहब आ रहे हैं और यहाँ पे इन लोग विरोधी जो ये उतना दिन तक काम नहीं हुआ, और आज देखिए यहाँ कै- कैसा फटाफट काम हो रहा है। यहाँ जबकि अभी रोक लगना चाहिए, यहाँ बिना चेकिंग किए हुए काम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, पर ये लोग काम कर रहा है। बताइए कितने लोग हैं, दिखाइए यहाँ पर, दिखाइए, आइए फटाफट दिखाइए, उन उधर दिखाइए, हम लोगों को गु- ग्रुप दिखाइए जो जो गए थे अभी बगिया, उधर दिखाइए, ऊपर तक दिखाइए, ऊपर दिखाइए, आइए इधर आइए आप, ये मेड़ को दिखाइए, ये मेड़ में कैसा कार्य किया जा रहा है दिखाइए, इन लोगों को दिखाइए सबको।
कौशल्या शाह जी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप इतना जल्दी कार्य किए हम लोग, हम लोगों का। हम लोग बहुत खुश हैं, पर कल फिर जाएंगे हम लोग आपके पास, आपके पास फिर हाथ जोड़ने के लिए जाएंगे, क्योंकि आज कार्रवाई नहीं हुआ है, कार्रवाई नहीं हुआ है मैम, और आज फिर कार्य किया जा रहा है यहाँ पर। देखिए उतना दिन क्यों कार्य नहीं किया गया यहाँ पर, उतना दिन कार्य क्यों नहीं किया गया, और आज दिखाइए, इधर आइए, इधर आइए आप, इधर आइए। एक दो तीन चार, चार कुदाली फावड़ा के द्वारा काम किया जा रहा है। उधर दिखाइए, दिखाइए, उधर दिखाइए। हाँ।
बस शुरुआत में मैं जो शुरू से अंत तक एक से डेढ़ मिनट का वीडियो मैं बनाया था, फिर विवाद चालू हो गया। तो ये लोग कैलाश यादव का पूरा परिवार जो है वहाँ पे जितने लोग गए थे, पूरा जो है चार फावड़ा था, चारों फावड़ा को पकड़ के फिर दौड़ाने लगे है ना मेरे को मारने के लिए। अगर मैं नहीं भागता तो मेरे को मार देते। उसके बाद में फिर मैं मोबाइल को रख दिया, मैं दौड़ दिया, फिर ग्रामीणों के साथ में लड़ने लगे। तो मैं फिर वीडियो बनाऊंगा बोला, तीन, तीन सेकंड का मैं वीडियो बनाया भी, फिर ये लोग देखा फिर दौड़ाने लगे। तो इस चीज़ को बोल सकता था कि एसडीएम आ रहे हैं, जो कि हम लोग को एसडीएम साहब आदेश दिए हैं बनाने के लिए, क्योंकि हम लोग को तो पता नहीं था ना। हम लोगों को तो फिर ए, कल सोचे थे कि हम लोग कार्रवाई नहीं हुआ है मैम, तो फिर जैसे कार्य ये लोग कार्य कैसे चालू कर दिया, इस चीज़ को हम लोग जाएंगे करके बोले थे, हम लोग जानकारी नहीं था। लेकिन इन लोग को गुस्सा क्या चीज़ का था कि हम लोग पूरा परि मतलब गांव वाले ग्रामीण पैंतीस प्लस लोग गए थे और वहाँ कार्रवाई तो होना ही था कैलाश का परिवार के खिलाफ। तो ये लोग वही गुस्सा को रखते हुए आज फिर ग्रामीणों को पहले तो धमकी बस देते थे, आज ये लोग पूरा करामत दिखा दिया अपना, गाली गलौज करते हुए फावड़ा को पूरा घुमाने लगे। और मेरे को तो मारने के लिए दौड़ाए थे, क्योंकि मीडिया वाला है, पूरा फिर वीडियो चला देगा करके। तो ऐसा ऐसा बात है, बहुत ही अत्याचार हो रहा है इन लोगों के द्वारा। एक एक लोगों को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। ये लोग कानून से भी नहीं डर रहे हैं आज।